कृष्णा मनमोहना मोरे कान्हा मोरे कृष्णा।
सभी प्रभु प्रेमियों को मेरा राधे राधे। जो जस करही सो तस फल चाखा, कर्म प्रधान विश्व करि राखा। इस संसार में हमें जो भी प्राप्त होता है हमारे कर्म के अनुसार प्राप्त होता है। जो व्यक्ति जैसा भी कर्म करे उसे फल भोगना ही है, अच्छा या बुरा, मानो या मत मानो। मान लो तो अच्छा है, उसको आप कह सकते हैं कि वो समझदार है। न मानो, सामने तुम्हारे कुआं हो और कह दे कि हम इस कुएं में नहीं गिरेंगे, और फिर भी आंखें अंधा गिरे तो समझ में आता है, आंख वाला भी जानबूझ के उस कुएं में गिरे तो उसे आप क्या कहेंगे? उसे आप मूर्ख ही तो कहेंगे। तो ये जानकर भी कि मुझे मेरे कर्म का फल भोगना ही है, इसके बावजूद भी हम बुरे कर्म करें, इसके बावजूद भी हम लोगों को हर्ट करें, इसके बावजूद भी हम अपनी मानवता को समाप्त करें, तो फिर इससे अच्छी बात नहीं है, ये तो बुरी बात है, ये तो अच्छी बात नहीं है। पर फिर भी काफ़ी लोग ऐसा कहते हैं कि हमें कहीं नहीं भोगना पड़ेगा, कौन भोगेगा, कौन देखेगा, किसने देखा है, कौन सुनेगा, कौन है देने वाला, यहीं कर लो जो कुछ करना है। और बहुत से लोग तो अपने जीवन को बर्बाद करने पे तुले हैं। सो मैं आपको एक कथा सुनाना चाहता हूं कि हर व्यक्ति को अपने कर्म का फल भोगना पड़ता है, यहां नहीं तो अगले जन्म में भोगना पड़ता, भोगना तो पड़ेगा ही, भोगना तो पड़ेगा ही निश्चित तौर पर। तो मेरे प्यारे, एक सेठ जी थे और सेठ जी सबको उधार रुपया दिया, दिया करते थे, जिसको जितना चाहिए। और वो अच्छे धनवान थे, वैष्णव थे, भगवान के भक्त थे। तो हमेशा जो भी जरूरतमंद लोग आते उनको वो कम ब्याज पे सबको पैसा दिया करते थे। मुनीम भी रखा हुआ था। लेकिन सेठ जी की एक विशेषता थी, सेठ जी ने मुनीम जी को कह रखा था कि तुम किसी को यहां से खाली हाथ नहीं लौटाओगे, सबको जितना चाहिए सबको दो, लेकिन उससे दो बात पूछ लो। क्या? बोले तुम इसी जन्म में लौटाओगे कि अगले जन्म में लौटाओगे? तो जो ईमानदार, वफादार और जो जब वाकई जरूरतमंद होते थे वो तो ये कहते थे कि हम इसी जन्म में लौटा देंगे। और जो बेईमान होते थे, जिनके देने का मन नहीं होता था, वो कहते थे हम अगले जन्म में लौटा देंगे। तो जो अगले जन्म में लौटा देंगे ये कहते थे, उनको भी न मुनि मना करते थे और न सेठ जी मना करते थे, देते थे सबको, लेके जाओ।
तो सबको देते थे। एक दिन इन सेठ जी की ये प्रशंसा एक चोर ने सुन ली, और जब चोर ने सुन ली तो चोर को पता लग गया कि सेठ जी सबको ही देते हैं और ये पूछते हैं कि इस जन्म में दोगे कि अगले जन्म में। तो सेठ जी के यहाँ मुझे भी चलना चाहिए, ये चोरी कर करके मैं तो थक गया हूँ, तो एक थोड़ा सा बड़े घर में चोरी कर ले। अच्छा, चोर यहाँ उधारी लेने नहीं आया था, चोर तो ये देखने आया था कि सेठ जी की तिजोरी में कितना माल है, तो इनसे उधार थोड़ा लूंगा और चोरी करके सारी इनकी तिजोरी खाली कर दूंगा, ऐसा भाव लेके आया था वो। तो मुनीम जी के पास में गया, बोले साहब मुझे कुछ धन चाहिए। तो मुनीम जी ने कहा कितना चाहिए? बोले इतना चाहिए। मुनीम जी ने फिर पूछा भैया इस जन्म में दोगे कि अगले जन्म में दोगे? चोर ने कहा अगले जन्म में दूंगा। बोले ठीक है। सेठ जी के मुनीम ने जितना उस चोर ने पैसा मांगा था उतना उसको दे दिया। और चोर लेने तो आया नहीं था, चोर तो देखने आया था कि इनकी तिजोरी में कितना माल है। तो तिजोरी खुली तो माल भयंकर था उसमें। तो चोर ने कहा बस ठीक है। अब वो रात में जाके, रात होने से पहले शाम को अंधेरा हुआ, जब थोड़ा सा हल्का सा जब अंधेरा हुआ तो भैंसों के तबेले में जाके छुप गया कि जब यहाँ से निकलेंगे, जब सेठ जी सो जाएंगे तो हम वो तिजोरी खाली कर लेंगे। पहले लोग कई ऐसे गुणी हुआ करते थे कि पशु पक्षियों की भाषा भी समझते थे। आपने कई कथाएं ऐसी सुनी होंगी, कहानियां सुनी होंगी कि वहाँ कबूतर बोल रहा था उसने वो बात सुन ली, वहाँ वो बैल बोल रहा था उसने वो बात समझ ली, वहाँ वो चिड़िया बोल, ऐसी बहुत कथाएं। पहले लोग इतने गुणी होते थे, पशु पक्षियों की भाषा भी समझ लेते थे। तो ये जो चोर था ये भैंसों के तबेले में था। तो उस तबेले में भैंस जो थी बड़ी, कई भैंसें थी, पर दो भैंसें आपस में बातें कर रही थी। और वो भैंस कह रही है, अभी आज ही आई थी एक भैंस, तुम कहाँ से आई हो? मैं जी फलाने गांव से आई हूँ। तुम कब से हो? बोले मैं तीन साल से हूँ। तुम यहाँ कैसे? बोले पिछले जन्म में मैंने सेठ से कुछ रुपया लिया था और सेठ ने मुझे वो रुपया दिया। तो सेठ ने, सेठ के मुनीम ने हमसे पूछा इस जन्म में दोगे कि अगले जन्म में? तो हमने कह दिया अगले जन्म में। तो बहन सेठ जी से पैसा लेने के कुछ दिन बाद हमारी मृत्यु हो गई। मरने के बाद भैंस बनी। अब भैंस बनकर तीन साल से सेठ का कर्ज चुका रही हूं दूध दे दे के, दूध दे दे के। Can you believe this?
I know कि कुछ लोग इस पे बिलीव नहीं करेंगे, बट इट्स ट्रू। वो भैंस कह रही है कि मैं पिछले तीन साल से सेठ का कर्ज चुका रही हूं, क्योंकि पिछले जन्म में इसका कर्ज मैंने लिया है। किसी भी रूप में आपको कर्ज तो चुकाना ही होगा। गिव एंड टेक, ये सिस्टम है भगवान का। जो दोगे वो वापस मिलेगा, जो किसी से लिया है वो वापस देना पड़ेगा किसी भी रूप में। चोर इस बात को सुन रहा था, चोर की तो धड़कन तेज हो गई कि मैंने तो बस ऐसे ही समझा था कि अगले जन्म में नहीं देना होगा, तो वो तो उस टेंशन के मारे भागा। रात में मुनीम को जगाया, बोली ये पकड़ पैसे जो तुमसे लिए थे और ये मेरा नाम इस अपने रजिस्टर में से कैंसिल कराओ, हटाओ, लिखो, इसको लिखना नहीं, मेरे नाम को कैंसिल करो, मुझे अगले जन्म में नहीं भैया, तेरा पैसा इसी जन्म में दे दिया, जयराम जी की, मेरा नाम यहाँ से हटा दो। चोर को ये बात भैंसों की समझ में आ गई कि इस जन्म में नहीं तो अगले जन्म में देना पड़ेगा। निश्चित तौर पर डेफिनेटली माय डियर, आप ये बात को समझ लीजिए कि अगर हमने किसी का लिया है तो हमें देना होगा। और वैसे भी ये संसार जो काल चक्र है, ये कर्ज ही तो चुका रहे हैं। कोई अपने परिवारीजनों का कर्ज चुका रहा है, कोई अपने मित्रों का कर्ज चुका रहा है, कोई किसी का, कोई किसी का, ये कर्ज ही हैं। कोई किसी रूप में, कोई किसी रूप में, कोई किसी, अनेक अनेक रूपों में ये हमारे पास में आए हैं और हमें इनकी ड्यूटी निभाकर अपने दायित्व को निभाना है। लेकिन don't forget this thing my dear कि हमें भी अगर हमने किसी का लिया तो देना पड़ेगा, चाहे इस जन्म में चाहे अगले जन्म में। कोशिश कीजिएगा अपना दे के जाइएगा, किसी का लेके मत जाइएगा, क्योंकि लेके गए तो चुकाना अगले जन्म में पड़ेगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो किसी और को भी यह मौका दीजिए समझने का कि संसार में छीनने से कोई बड़ा आदमी नहीं बनता, संसार में किसी को देने से बड़ा आदमी बनता है। सेठ जी की कथा हम आपको अभी भी सुना रहे हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने मना किसी को नहीं किया, वो देते रहे, चाहे उनका कर्ज कोई अगले जन्म में चुकाए। वैसे ही आप भी देना सीखिए, चाहे वो गरीब मजदूरों को, चाहे ज़रूरतमंदों को, चाहे अपने बुजुर्ग माँ बाप को देकर भी सेवा कीजिए, अपने धर्म को दीजिए, अपने धर्म की सेवा कीजिए। यही आप सबसे कहना चाहता हूँ। आगे इस वीडियो को शेयर कीजिए, यही प्रार्थना। राधे राधे।
Vishwa Shanti Seva charitable trust के द्वारा चलाए जा रहे सोशल मीडिया से आप सभी भी जुड़ें। यूट्यूब के सब्सक्राइबर बनने के लिए यूट्यूब में टाइप करें देवकी नंदन जी महाराज। फेसबुक पर पूज्य महाराज जी के आधिकारिक पेज को लाइक करने के लिए देवकी नंदन ठाकुर जी सर्च करें। ट्विटर पर पूज्य महाराज जी को D N underscore Thakur underscore ji follow करें।